तो UK dependent visa के कई सारे वीडियोस आप लोग देख चुके हैं कि क्या क्या चेंजेस होने वाले हैं और क्या क्या इसके ऊपर स्टेप्स लिए जाएंगे, इसके ऊपर से बेनिफिट क्या होगा और आप लोग का कितना नुकसान होगा, सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बट आपको इसमें solution क्या चाहिए वो खास तौर पर इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप किसी भी कंट्री के लिए अकोमोडेशन प्लान कर रहे हो, स्टूडेंट अकोमोडेशन, आपको डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म दिया है, वहां पर आप मुझे अपनी डिटेल्स भेज सकते हो। हम लोग खुद आपको अकोमोडेशन बेस्ट रेट्स में प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। दूसरा, अगर आप लोग personal consultation चाहते हो जॉब्स या स्टडी अब्रॉड के लिए, वो आप लोग मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो dependent visa के रूल्स क्या है वो डिस्कस कर लेते हैं। तो dependent visa जो है यूके का, इसमें सबसे बड़ा रूल ये है कि अगर आप लोग मास्टर्स या बैचलर्स कर रहे हो तो आप डिपेंडेंट को साथ में नहीं ला सकते। अगर आप स्टूडेंट हो तो आपका हस्बैंड या वाइफ जो भी साथ में आना चाहता है या फिर आपके बच्चे और भी साथ में आना चाहते हैं, वो अब नहीं आ सकते हैं। पहले डिपेंडेंट को जॉब भी ये लोग ऑफर कर रहे थे फुल टाइम, और जो स्टूडेंट है वो पार्ट टाइम जॉब कर सकता था, बट अब बैचलर्स और मास्टर्स वालों के लिए ये रूल एप्लीकेबल नहीं है। अगर आप लोग पीएचडी करते हो यूके में, वो भी रिसर्च बेस्ड, तो आप लोगों को dependent visa अलाउड है। ये रूल्स जो है ये जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से शुरू किए जाएंगे। तो अगर सितंबर तेईस में अगर आप लोग इस साल आना चाहते हैं तो अभी भी डिपेंडेंट को साथ में ला सकते हो, तो इसमें आप लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बट अगर आप लोग अगले साल का प्लान कर रहे हो तो आप लोग डिपेंडेंट नहीं ला सकते। तो इसके पीछे का रीजन ये है कि जून इक्कीस से जून ट्वेंटी ट्वेंटी टू, यानी कि ये एक साल के पीरियड में लगभग पांच लाख इंडियन स्टूडेंट्स आ चुके थे। इसमें इनके जो डिपेंडेंट्स थे वो one lakh thirty eight thousand और थे, यानी कि एक लाख चालीस हजार के आसपास, एक लाख अड़तीस हजार के आसपास इनके डिपेंडेंट्स एक्स्ट्रा आए थे। अब डिपेंडेंट्स जो थे वो कुछ खास इनकी इकोनॉमी में या फिर स्किल्ड वर्कर्स में ये लोग कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे थे, ये लोग अनस्किल्ड जॉब्स भी ले रहे थे। जबकि यूके गवर्नमेंट का मकसद ये था कि जो भी इंडिया से आए या फिर अदर कंट्री से आए वो स्किल्ड जॉब्स ले, बट यहाँ पर जॉब्स का शॉर्टेज एक बार हो गया था। सो, इसकी वजह से प्रॉब्लम यह है कि अब लोग ज्यादा आने लग गए, डिपेंडेंट्स उनके साथ में और भी ज्यादा आने लग गए। सो, ये नंबर कट करने के लिए इन्होंने स्टूडेंट्स वीजा उतने ही रखे, बट जो भी डिपेंडेंट के साथ में आना चाहते हैं अब शायद उनको अकेले आना पड़ेगा या तो फिर आप दोनों ही मत आओ। ये गवर्नमेंट के लिए एक बेटर डिसीजन है। अब इसके ऊपर solution क्या है? सबसे पहला, अगर आप लोग मास्टर्स के लिए आ रहे हो तो यहाँ पर मास्टर्स एक साल का होता है और वो सेम मास्टर्स दो साल में भी ये लोग कन्वर्ट करते हैं। एक साल पढ़ाई और एक साल आपका प्लेसमेंट ईयर होता है, यानी कि full time job on a student visa. तो जैसे ही आप लोग दो साल का मास्टर्स लेते हो तो पहले साल की फीस तो आपकी उतनी रहती है। जैसे सपोज मान के चलिए एक साल के मास्टर्स का आप पंद्रह लाख रुपए देते हो, तो दो साल के मास्टर्स का भी आप लोग पहले साल में पंद्रह लाख देते हो, दूसरे साल में दो या तीन लाख रुपए आप लोग दे देते हो, बट आपको उसमें बीस पच्चीस लाख रुपए एक साल की जॉब मिलती है। तो आप लोग अगर dependent visa ना भी बनाओ तो आप लोग दो साल का जो मास्टर्स है वो चूज करो रादर देन एक साल का मास्टर्स, जिसमें आपको फील्ड की जॉब भी मिलेगी, आपको एक्सपोजर मिलेगा। एज एन इंटर्न ये लोग आपको हर एक चीज सिखाएंगे आपकी फील्ड की, कैसे जॉब करते हैं, क्या ट्रेनिंग होती है, सब कुछ ये लोग बताएंगे।
इसके बाद में जो लोग पैसे का टेंशन ले रहे हैं, दो साल का मास्टर्स ही आपको बचा सकता है। कम से कम आपको लोन लेना है, ज्यादा से ज्यादा पैसा सेव करना है। ओवर टाइम आप लोग कर सकते हो। ओवर टाइम जो है सबसे इंपॉर्टेंट ओवर टाइम का एस्पेक्ट ये है कि ओवर टाइम में सैलरी कई जगह पर ज्यादा होती है, यानी कि डेढ़ गुना दो गुना तक भी सैलरी होती है, चाहे आप एक दिन करो या चार दिन करो, जो भी हो। इसमें फिर आगे आप लोग को सेविंग जो भी इसकी होती है तो वो आप लोग लोन की तरफ पूरा दे सकते हो, सो that आपका लोन जल्दी कवर हो जाएगा। बैंक के रेपो रेट्स बढ़ रहे हैं, ये नेट माइग्रेशन कम करने के लिए फिर भी इतने सारे स्टूडेंट्स अभी अब्रॉड जाते हैं, तो कई सारी बैंक्स अभी बहुत जल्दी जल्दी लोन सैंक्शन करती है, बट ये लोग लोन का जो इंटरेस्ट रेट है वो इंक्रीज कर देते हैं। तो आप लोग लोन फिर से रीफाइनेंस करवा सकते हो, यानी कि एक बैंक से लोन ले लिया, एक साल दो साल बाद में अगर वो इंटरेस्ट रेट बढ़ाती या फिर और कोई बैंक आपको कम इंटरेस्ट पे लोन देती है, तो आप लोग इसे रीफाइनेंस का एक प्रोसेस कहा जाता है, जिसके थ्रू आप लोग ये करवा सकते हो। इसके ऊपर डिटेल में एक वीडियो ला दूंगा। और हाँ, जितने भी लोग हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना। See you in the next video. Keep watching Arjun Sharma channel. Bye bye.